प्रकृति की गोद में बसे Jabalpur में कई खूबसूरत धरोहरें हैं। गोंडवाना की रानी दुर्गावती ने ऐसी ही कई धरोहरों का निर्माण कराया था। उनमें से एक है ये गुलौआ तालाब। इस गुलौआ तालाब की खासियत ये है कि एक समय ये गुलौआ तालाब शहर के आधे हिस्से में प्यास बुझाने का काम करता था, पानी की सप्लाई इस गुलौआ तालाब से होती थी, लेकिन वक्त के साथ इस गुलौआ तालाब जो है दुर्दशा का शिकार हो गया। लोग इस पर कचरा फेंकने से थे और इसका जो पानी है वह प्रदूषित होकर इस्तेमाल करने लायक नहीं बचा। लेकिन आज से ठीक सात साल पहले Jabalpur नगर निगम को अचानक से इस गुलौआ तालाब को संवारने और सहेजने की याद आई और उसने सात साल पहले इसको सजाने का, संवारने का काम शुरू किया और लगभग 9 करोड़ रुपए इस गुलौआ तालाब के सौंदर्यीकरण में खर्च किए गए। जब नगर निगम प्रशासन ने भारी भरकम राशि इस पर खर्च की थी, उस वक्त बड़े-बड़े दावे किए गए थे और ऐसे कहा गया था कि इसका जो पानी है वह कभी प्रदूषित नहीं होगा और इसके लिए यहाँ पर एक सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट के साथ तीन ये फव्वारे लगाए गए थे। इन फव्वारों की खासियत ये थी कि जो इसका गंदा पानी है उसे वह फ़िल्टर करेगा और उस पानी को ही रिसाइकल कर इसको उपयोगी बनाएगा। लेकिन आज हालत ये है कि इस तालाब का पानी बदबू मार रहा है, प्रदूषित हो चुका है। तीन फव्वारों में से एक फव्वारा बंद है। इसके साथ ही यहाँ पर जो कलरफुल लाइटिंग और फाउंटेन लगाए गए थे, म्यूज़िक फाउंटेन जो लगाया गया था वो म्यूज़िक फाउंटेन भी बंद है। कलरफुल लाइटों का भी अता पता नहीं है। ज़्यादातर जो लाइटें हैं वह ख़राब हो चुकी हैं। हाल ही में यहाँ पर जो सुबह मॉर्निंग वॉक करने लोग आते थे उन्होंने इसकी शिकायत भी की, लेकिन बावजूद उसके अभी तक निगम प्रशासन ने कोई कार्रवाई नहीं की। आप देख सकते हैं कि 9 करोड़ रुपए से जो ताल, ता, गुलौआ तालाब का सौंदर्यीकरण किया गया था, आज उसके क्या हालात है। यहाँ पर बैठने के लिए मॉर्निंग वॉक करने वालों के लिए या जो तमाम यहाँ पर शाम को या घूमने जो बच्चे लोग आते हैं उनको बैठने के लिए यहाँ पर व्यवस्थाएं की गई थी, लेकिन आज वो पूरी तरीके से उखड़ गई हैं। जबकि आलम यह है कि बगैर परमिशन के इस तालाब के अंदर जो गुलौआ तालाब का ये जो पाथवे बना है यहाँ पर कोई नहीं आ सकता है। इसके मुख्य द्वार पर सुरक्षा के लिए दो दो गार्ड तैनात हैं। यहाँ पर अंदर आने के लिए एंट्री फ़ीस ली जाती है, लेकिन इसकी दुर्दशा ये खुद बयां कर रहे हैं कि इसका जो रखरखाव है वह किस तरीके से नगर नगर निगम प्रशासन कर रहा है। और अगर हम बात करें इस गुलौआ तालाब की, तो इस आप गुलौआ तालाब की दुर्दशा भी किसी से छुपी नहीं है, क्योंकि पूरा जो पानी है वह हरा हो चुका है और इस पानी में इतनी बदबू आ, आ रही है कि यहाँ पर लोगों का खड़ा होना भी मुश्किल हो हो गया है, क्योंकि इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इस तालाब के चारों साइड जो घर बने हैं, जो कॉलोनियाँ बनी हैं, उसका सीवरेज का पानी भी कहीं ना कहीं आज भी इस तालाब में मिल रहा है। और यही सबसे बड़ी वजह है कि सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट होने के बाद भी तालाब का पानी जो है प्रदूषित हो चुका है। तालाब का पानी अब जो है किसी भी काम का नहीं रह गया है। सबसे बड़ी हैरत की बात यह है कि जो सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट यहाँ पर लगाया गया था, इस पानी को रिसाइकल करने के लिए, दूषित पानी को वापस से जो इसमें बदबू आ रही है वह ना आए, इसको प्रदूषण से बचाने के लिए आज जो है वह ट्रीटमेंट प्लांट सफ़ेद हाथी साबित हो रहा है। हालांकि नगर निगम प्रशासन एक बार फिर दावा कर रहा है कि आने वाले दिनों में इस ट्रीटमेंट प्लांट को दोबारा से शुरू किया जाएगा, जो फव्वारे बंद हैं उन्हें शुरू किए जाएंगे और जो पानी का में जो बदबू आ रही है उसे जैविक तरीके से दूर किया जाएगा। लेकिन जो लोग हैं वह यही कह रहे हैं कि निगम की कथनी और करनी में उन्हें अंतर अब समझ में आने लगा है, क्योंकि 9 करोड़ रुपए जिस तरीके से यहाँ पर खर्च किए गए थे और जिस तरीके और जो दावे यहाँ पर किए गए थे वह दावों की अब हवा निकल चुकी है। इसलिए अब निगम के जो दावे निगम कर रहा है कि इसे जैविक तरीके से फिर से शुद्ध किया जाएगा, उस पर लोगों को भरोसा नहीं हो रहा है। कैमरामैन गणेश विश्वकर्मा के साथ अभिषेक शर्मा, IBC24 Jabalpur.